नमस्कार मैं हूँ रुपक शर्म और आप देख रहे हैं हिमाचल समचार रामपूर में जी हां रामपूर में नियमों को ताक पर रखकर अवैत खनन किया जा रहा है आलम ये है कि रेत माफिया 50-50 फीट तक जमीन को खोट कर रेत निकाल रहे हैं खनन माफिया की खामियों के कारण एक विद्वत विभाग के कर्मी की रेत की निचे दबने से मौत हो गई इस मौत के बाद किसान सभाने सरकारी तंतर पर आरोप लगाया है कि सरकार खनन माफियाओं को स्रक्षन दे रही है रामपुर में अवैद खनन का कारोबार जोरों पर है खनन विभाग के मुश्तेदी के बावजूद भी अवैद खनन पर रोक नहीं लग पा रही है खनन माफिया बड़ी बड़ी मशीने लगा कर पचास से असी फीट तक गहरी खाई खोदने में लगे हुए हैं और इसी कारण बिजली विभाग में कारियरत रमेश कुमार की रेत में धसने से मौत हो गई अगर नियम के अनुसार खुदाई होई होती तो रमेश दबने से बच जाता बावजूद इसके अवैद खनन जारी है किजान सभा का अरोप है कि रेत का ये खनन अवैद रूप से सरकारी और संबंधित विभाग की सरक्षन में चल रहा है जिससे कि सरकार को रोयल्टी के रूप में लाखो रुपयों का चूना लगाय जा रहा है शिमला किसान सभा के जिला अध्यक्ष बिहारी सेवकी का कहना है कि खनन नियमों की सरे आम उलंगना की जा रही है और रमेश कुमार की मौत के बाद भी नियमों को ताक पर रखकर अवैद खनन का कारोबार बदस्तूर जारी है जो सरकार का माइनिंग के नॉर्म्स है उसका तो इसमें खुला उलंगना हो रही है रामपुर में अब परसु का जो इंसीडेंट है जिसमें एक आदमी की मृती हो गई है और रेत के निचे दबने से पहली बात यह है कि जो रेत की माइनिंग जाए अगर वो प्राइवेट भी है तो उसको लाइसेंस मिला है उनको या नहीं मिला है जो रोयल्टी देनी है पंचायच को और सरकार को देजानी है वो नहीं दे रहे हैं शिर्फ अपना मुनाफ़ा कमा रहे हैं तो जो उसके नॉर्म्स के वाइलेशन है उसमें सरकार को कदम उठाना एडिशन को कदम उठाने की जोर्त है परशाशन अवैद खनन के कारोबार पर अंकुष नहीं लगा पा रहा है और अब इस बेरोग टोक चल रहे अवैद खननने बिजली विभाग में तैनात रमेश कुमार के जिंदगी लील ली है रामपूर से बिजली विभाग का करमचारी था वो आखिर इस अवैद खनननने वाले इलाकी की जद में कैसे आया जी वो इसी शेतन में लाइन के काम को देख रहा था ऐसा बढ़ाय जा रहा था इस बीच जो खनननन किया गया था वो काफी उंचाई पर काफी कोई पचास फिट जो उंची खाई बनी थी तो उसके नीचे वो बैठा वो था वहां पर और उपर से अचानक जो रेत के जो तीला है वो नीचे गिरा और उसकी चपेट में आने थी उसकी मौत हो गई अब रही तक खोदा जा रहा रहा था मशीनों के ज़रीए से और इसे खनन के जो तमाम काईदे कानुनों उनको दर रकान के नारे पर रखा जा रहा रहा है मैं सरकारी तर्थ पर पर प्रशंचिल लग रहा है जब कि इस सरकार की और से लगब 15 विवागों को इस तरह के कारें को रोकने के लिए जो पावर्थ दिये गए हैं बिशेशर एक चीज जानना चाहेंगे आप से कोई नई बात तो है ने कि अवैत खनन वहां पर जा रही है इसी कारण सरकारी तंतर भी कारवाई में कर रहा है दूसरा इसमें जो संबंदित खनन विवाग है इसकी काखी समय से शिकायते हैं लोगों को मिलती रही है कि विवाग इस दिशा में कोई कडम नहीं उठाता है उनकी सांड गांड ऐसे खनन रातिया से लए हैं और यही कारण है कि जो खनन का कारवार है वो डड़ले से हो रहा है हलांकि पुलिस का ये कहना है कि वो पुलिस खनन विवाग अगर उनसे प्रातना करती है तो पुलिस जो है उनकी साहता के लिए हद समय प्यार है लेकिन इस दिशा मैं खनन विवाग कोई कदम नहीं उठा रहा है अधिसे मैं सवाल हुटा है कि खनन विवाग कियूं कदम नहीं उठा रहा रहा है ऐसे कामों गतिविडियों को रोकने के लिए जब कि ये खनन करता जो लोग हैं स्ठानी लोग उनको का कासी महगे नाव पर बेचे ना यह सरकार को रॉयल्टी जा रही है ऐसे में खनन करता जो है मुटी तुमाई कर रहे हैं बिशेशर एक बात आप से जानना चाहेंगे यहाँ पर एक शक्स की मौत हुई है पुलिस ने केस दर्ज किया है पुलिस ने किस के खिलाफ केस दर्ज किया है यहाँ पर अभी प्रारमी है तो क्या रहा है यह हो रही यह सारी तमाम बातों को ज्यान में रख करके मावले के जाननीं की जा रही है और उसके बाद जो इसमें आगए अगली दिशा में काम किया जाएगा बहुत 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 शुकरे इस तामजान करी निशेशर आपका तो रामपूर में ध्रले से अवैत खनन जारी है और इस अवैत खनन के चलते ही एक बिजली करमचारी की मौत हो गई है अब देखना होगा कि परशासन इस मौत के बाद कितना सतर्क होता है क्योंकि परशासन को भली बाती मालूम है कि अवैत खनन चला हुए बावजुद इसके बावजुद इस एक किसान ने कर्ज नहीं चुका पाने की कारण खुद को अग लगा ली। आतम धाक करने के बाद किसान को चंडीगड के पीजए ले जाया गया जहां उसने दम तोड़ दिया। इम्रित किसान ने ग्रीन हाऊस लगाने के लिए लाकोन रुप्रे का करण बैंक से लिया था। करज वापसनना कर पाने की वज़ा से वो काफी दिनों से तनाव में चल रहा था करज में दोवे किसान ने आतम धाक कर लिया और यह हिमाचल का पहला मामला है जब किसी करजदार किसान ने इस तरह से खुद कुशी की है पुर्फैनिक कुशल चंदेल जो की भटेड के तहट स किसी की वज़ा से उतनाव में चल रहा था और जिसके बाद उसने खुद को आग लगा कर आतम हत्या कर ली कि इन्होंने के पीशे कारण में कि इन्होंने एस्बाइए बैंक से लोन लिया थे बिनावसु लाने के लिए सही टिकशल डिपार्टमेंट साहीं गृडेंस के साहीं होगी, साय मुझ वैसारहय लाजिदा उन्होंने की सब्स्यड़ थैंनों कि इस साइप नहीं होगी सिखवाब साइप टीहार थिया थे demand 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 जब किसानों को वो जो लोन देने शुरू किये वेबसाइट जब कि ये अग्रिकल्चर लोन थे ये 4% के उपर होने चाहिए थे तो ना सरकार की तरफ से कोई पहल हुई ना बैंकों की तरफ से पहल हुई था वो जो लोन के तले दबे हुए थे उसके अंदर सबसे बड़ी ब भारों ने पॉली हाउस का निर्मान किया और उनमें से क्रीब 400 के लगभक जिला विलासपुर के अंदर पॉली हाउस बने हैं जो आज से चे वरस क्रीब चे वरस पहले वले थे और सबसे बड़ी विडंबना ये है किसानों के साथ के विभाग ने किसानों को इनका निर्वान करते वकत कताई भी गाइडनी किया और इस खबर पर बात करते हैं बिलासपूर मौजूद अपने समवादाता विजय भारद्वा से जी विजय काफी दुख़त मामला है और ये अपने आप में पहला मामला है हिमाचल परदेश में जब किसी किसान ने खुदकुशी की है पहले जो एक ग्रीनाउस प्रजक के तहते जो है लाख रुपे का लौन जो है बैंक से लियाता है कि मैं आपको स्वी दनकार देज़ता हूंगा जिस्टर ग्रीन हाउस प्रजक जो है वो बागवानी तकनीकी मिशन के तहट चला जाता है जिसमें किसानों को जो है कम ब्याद देना परता है और सातमन को सब्सेड़ी बिली जाती है लेकिन सुधी ऐसी हो गई कि जो सब्सेड़ी है वो इसे पूरुसानिक जो है किसाने इनको नहीं मिल पाई और जब वो सब्सेड़ी मिल जाता कि जो लौन की प्रीमत थी वो काफी बढ़ गई थी इसको वो चुका नहीं पाई जो देने में नाकामया में रहे उसके बाद साफी डिप्रेस्टर रहने लगे उसके बाद बैंक ने खिलाप नोटिस बोर्ड पर सूचना भी जारी कर दी कि यह तिपाल्टर है और जो प्रेमेंट नहीं दे पा रहे हैं कर्ज की जो रासिया वो नहीं चुका पा रहे हैं जिसके यह काफी डिप्रेस्टर में रहने लगे बें और लास्टर नहीं ने चेवर अपने आपको आत्मधा कर लेगी जी रुबर्ट जी बहुत बहुत शुक्रिया इस तम जानक किया उन्हें आतमधा के बाद चंडिगड़ पीजाई लाया गा था लेकिन वो सर्वाइव नहीं कर पाये जहां उन्होंने दम तोड़ दिया हमिरपूर पुलिस द्वारा गुप सूचना के अधार पर चबूतरा के पास की गई नाकेबंदी में एक टेंपो से चार सो अवैध शिराब की पीटिया बरामत की गई है पुलिस ने मौके पर दो वहनों को भी जब्त किया है लेकिन वहन चालक गाड़ी छोड़ कर मौके से फरार हो गए पुलिस द्वारा मामला दर्ज कर चान बिन शुरू कर दीगे सुदानपूर थाना परभारी के मताबिक पकड़ी गई गाड़ीया कांगड़ा की है गौर तलब है कि हीमाचल हमिरपूर पुलिस को जीले में पिछले महीने के दुरान अवैशराब के अलावा लगबक तीन किलो चरस पकड़ने में भी कामिया भी हासिल हुई थी कि वहीं अगर इस अवैशराब के पकड़े जाने की बात की जाए तो हमिरपूर में अवैशराब का ये पहला मामला है कि एकाई हमिरपूर ने अमरो चौग पर नाखल गाया हुऊ था तो उसी नाके के दुरान एक गाड़ी नम्री एक्सपी त्रिउंजा श्तासी प्रिउंजा जो टेंपो ट्रक है उसको जब रोकने के लिए इसारा किया तो उसके आगे एक गाड़ी और कार हमें शक हुआ इस गाड़ी में कुछ ना कुछ मादक पदार गारा हो सकते हैं तो हमने इस गाड़ी का पिच्छा किया और एक गाउं के पास गाड़ी को रोका और बहां गाड़ी को चेक किया तो उसमें देशी श्राव की चार सो पेटी मैं पाई गई सुलंजिले के ओद्वयगी क्षेत्र नालागड के खेडा गाउं में सिधार्ता फैक्टरी के सामने एक तेज रफ्तार ट्रैक्टर अपना संतोलन खो बैठा और साथ लगते खेतों में पलड़ गया ट्रैक्टर के जुड़े वाटर टैंकर के नीचे आने से ट्रैक्टर ड्रैवर की मौके पर हिमात हो गई पुलिस ने मामला दर्चकर कारवाई शुरू कर दी है और शव का पोस्ट मार्टम करवा कर उसे परिजनों को सौब दिया है मिरतक की पहचान 22 साल की कुल्भूशन के तौर पर हुई है 25 जून 1975 की आधी रात को देश की ततकालिन परदान मंतरी इंदरा गांधी द्वारा देश में अपातकाल की घोशना को बीजेपी ने शिमला में काले दीव असके तोर पर मनाया इस मौके पर शिमला से बीजेपी विधायक सुरेश भारदवाज की अध्यक्षता में बीजेपी कारेकरता जिला धीश कार्याले के बाहर मूँपर काली पट्टी लगा कर पहुंचे और वहां मौन प्रदशन किया इस दोन कारेकरताओं ने हाथों में बैनर भी लिये हुए थे और अब वो अपना विरोध दर्ज करवा रहे थे उदर रूसा सिस्टम के खिलाफ अब सब भी छातर संक्टन एक हो गए हैं नहान कॉलेज परिसर में SFI, ABVP और NACY ने मिलकर धरना परदर्शन किया और कॉलेज परशासन के खिलाफ जम करना रिबाजी की इन चातरों की मांग है कि कॉलेज परशासन रूसा सिस्टम को जल्दवा पसले क्योंकि इस ते चातरों को भारी परिशानियों के सामना करना पढ़ रहा है छातरों का कहना है कि सरकार रूसा सिस्टम को लागू तो कर रही है लेकिन सरकार के पास इसे लागू करने के लिए कोई भी सुविधा मौजूद नहीं है ऐसे में रूसा को लागू करना उचित नहीं है नौबत यहां तक पहुँच गई है कि चात्रों को कॉलेज में दाखिला तक नहीं मिल पा रहा है जो यहां में मकसद है और रुसा के खिलाप है रुसा में फीस बिलिदी हो रही है इसमें सारे स्टूडेंट परिशान है और सारे यहां जितने भी है गाहों से आ रहे है और कॉलेज की अपनी बिल्डिंग तक नहीं है इसे लोग परिशान है और हमारा टाइमिंग टेबल कोई सैटिंग नहीं है जो रुसा के अंदर नंबे कलासे लगानी है यहां कोई भी कलास नहीं लग रही है यहां सारे बच्चे परिशान है और किसी का सैंटी में परसंटेज रुक रही है बच्चों को मैं मन परसंट पर सब्जक्ट नहीं में रहा है जैसा कि आज परदर्शन नहान कॉलेज के अंदर हो रहा है इसमें किसी एक संगठन की कोई ओ नहीं है इस संगठन की कोई नहीं है और इनका परदर्शन हो रहा है यह इनकी अपनी मांगों को लेकर हो रहा है और इसमें किसी एक संगठन के लोग नहीं है हिमाचल की नोजिलों की महिला स्वास्ते कारेकरताओं के लिए सिर्माण जिला मुख्याल नहान में आयो जीत प्रमोशनल ट्रेंश संपन हो गया ट्रेनिंग के दुरान स्वास्ते कारेकरताओं को फिल्ड विजिट भी करवाए गए और हेल्थ सुपर्वाइजर के हर काम से रूबरू कराए गया ताकि ये सही डंग से काम कर सके इस ट्रेनिंग के बाद इन स्वास्थे कारे करताओं को हेल्थ सुपर्वाइजर के पद पर निक्ट किया जाएगा परदेश सरकार दोरा इन सभी कारे करताओं को परदेश भर में उन जगाहों पर निक्ट किया जाएगा जहां पर हेल्फ सुपर्वाइजर के बद्ध खाली है। इस ट्रेनिंग में कुल 19 सुपर्वाइजर करता हुने हिस्सा लिया जी ने अब विभाग द्वारा प्रमोट किया जाएगा। इस ट्रेनिंग के मौके पर पूरे देश के साथ कुलू के बॉय सीनिर्स केंडरी स्कूल में अलग अलग स्कूलों के बच्चों द्वारे रेली निकालने का आयोजिन किया गया। इसरेयली को पूर्व सांसद और रेट क्रॉस साइटी के परदेश उपाध्यक्ष परतिवा सिंग ने हरी जन्डे दिखा कर रवाना किया। इसके बाद उन्होंने देव सदर में आयोजित कारिकरम में भी शिरकत की। अंतरास्य स्थर पर गुरुवार को एंटी ड्रग डे मनाया गया। प्लब्द करवाई जाएंगी। जितना भी हर संबब प्रयास होगा इनकी मदद होगा। एंटी ड्रग डे पर कुलू के स्पी सुरेंदर वर्मा ने लोगों से नशे से दूर रहने की अपील की। सुरेंदर वर्मा ने कहा कि पहले लोग नशे को स्फ्रॉक्या तोर पर करते थे फिर उसके बाद आदी हो जाते हैं। हम ना तो नशा करेंगे ना ही अपने किसी साथी को अपने किसी रिष्टदार को अपने किसी सयोगी को नशा करने देंगे और उसकी खेती करने देंगे ना ही उसका बेपार करने देंगे। और यदि कोई इस तरह का काम करते हों, इस तरह की एक्टिविटीज गतिविदिये में involved पाया गया, जिस किसी को भी सुचना हो, जिस किसी को भी सुचना हो, वो तुरन्ट जिला पुलिस में, जिसका कंट्रोल रूम है हमारे पाई, जिसका नमबर हंडर्ड नमबर है, हमेशा इंटरनेशनल एंटी ड्रग डे के मौके पर देश भर के अलग अलग सिस्सों में चातर चात्राओं ने रेलिया निकाली और संदेश दिया कि नशे को रोक निकले किस तरह से समाज के भागिदारी बेहग जरूरी है कुलू से मनविंदर अरोडा के साथ विवेक शर्मा डे नाइट नियूज तो ही मशल समाचार में आज बस इतना ही लेकिन आपसे कल फिर होगी मुलाकात तब तक दीजिये इजाज़त नमस्कार खबरों की दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए हम मिलेंगे फेस्बुक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिये ट्विटर पर हबरों के साथ बने रहे राद दिन